हरे व्यक्ति खूपसूरत एवं गोरा दिखना चाहता है और इसी चाह में अपने चेरे पर बिना डॉक्टर की एड़वाइस से कुछ भी क्रीम मतलब इस्टिराइट क्रीम का यूज कर रहा है और अपने चेरे की इस्पिन को खराब एवं कतला कर रहा है और फिर पता नहीं चेरे पर क्या क्या प्रप्रोब्रम सुरू हो जाती है फिर मजबूरन वही क्रीम उसको लगाना मजबूरी हो जाती है इसी तरह की क्रीम जो आजकल बहुत जादा चेरे पर यूज की जा रही है बेटनोयla c के बारे में बात करेंगे एक कर दो और कहां कहां इस क्रीम को यूज़ करना चाहिए नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर प्रकाइश शार्क और आप देख रहे हैं डॉक्तर स्मार्ट हेल्ट वियूद है और के अच्छा रिज़र्ट है लेकिन आप अपने चहरे पर लाकर गलत इस्तिमाल कर्रहे हैं जिससे आप अपने चहरे को तो खड्याप चरकए रहे हैं सांथ में साथ आप वेटनौ-टस को भी बदनाम कर रहे हैं चलिए बात कर बात कर लेते हैं बात कर लेते हैं यह एक इस्टिराइड दबा है यह सरी में एलाजी एवं खुजली पेदा करने वाले बेक्टरिया को मार देती है लेते हैं और यह एक एंटि-इंफलमेंटरी ड्रग का भी काम करती है क्लिक्यून यह एक एंटि-फंगल एवं एंटि-वैक्टरियल दवाय है यह तौचा पर होने वाली फंगल और जलम को खतम करता है फंगल को अपना सरक्ष्य आपरण बराने से रोक कर उसके विकास को रोकता है। चलिए इसके साइड एफेक्ट के वारे में बात कर लेते हैं। पैसे तो इसके इतने कोई ज़्यादा साइड एफेक्ट है नहीं। यदि आप गोरे होने के लिए इसका चेहरे पर यूज करते हैं। तो आप इसकिन को बहुत जिसे चेहरे पर वहां से एवं फुंसिया होने लगती हैं। चेहरे पर चक्ते पढ़ने लगते हैं। एवं इसकिन में खिचाब होने लगता है। चेहरे पर इसकिन पढ़ने लगती हैं। पतली पढ़ने के सांसार चेहरे पर कहीं सफेद एवं कहीं काले निसान एवं पीश्ट एक पड़ने लगते हैं इस्टेराय होता है जब तक आप गोरे होने के लिए लिए इस क्रीम कहीं करेंगे अपने चेरे के human leave दिखाई देगा लेकिन इस क्रीम का यूज़ करना बंद कर देंगे तो आपका चेहर पहले से भी जारा काला घ्रम भद्धा दिखाई देने लगेगा जिससे आप फिर से वही क्रीम का यूज़ करना पड़ेगा वस मेरी तो यही सला है यदि आप इस इस्टिटराइड वेट कर लेते हैं इसको कहां-कहां यूज़ करना चाहिए मैं बात और बताओं आपको इस क्रीम को यूज़ एक कंडिशनल रूप में ही करना चाहिए इसका यूज़ आप सरीर में होने वाली ऐलरी खुजरी में कर सकते हैं इसकिन में होने वाले किसी भी तरह की इंफेक्शन में कर सकते हैं, फंगल इंफेक्शन में कर सकते हैं, सरीर में होने वाले बेक्टेरियल इंफेक्शन में कर सकते हैं, सूजन एवं जलन एवं रेसिस में कर सकते हैं, किसी भी तरह की फुनसी फोड़ा एवं चेहरे पर करने से पहले आप अपने डॉक्टर से समझ जरूर लें और यदि आप अपने चेहरे पर बेटनोवेट सरी क्रीम का यूज़ कर रहे हैं और अपने चेहरे पर प्रॉब्लम्स खतम नहीं हो रहे हैं तो जल्द ही एक स्कीन स्पैसलिस्ट को दिखाएं ताकि आपको सही ट्रीटमेंट एवां सही सुझाब मिल सके और यदि आपने प्लस स्क्रीम का यूज़ किया है या प्लस स्क्रीम का यूज़ कर रहे हैं या उससे संब्सक्राइब कोई भी जानकारी चाहिए तो उस वीडियो का लिंक में ड से संब्सक्राइब वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके लिए